जय श्री कृष्णा दोस्तों, राधे राधे मेरे चैनल learning with siya में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम ये दोनों कंट्रास्ट में से आपको एक बहुत ही प्यारी सी दो नंबर के ठाकुर जी के लिए ड्रेस बनाना सिखाएँगे। ड्रेस जितनी देखने में सुंदर होगी, बनाने में उतनी ही आसान होगी। तो चलिए ड्रेस बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने सुपर नेट का फैब्रिक लिया है। छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए मेहमान अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियो के नीचे रेड सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करिए। उसके बाद बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलिए। इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो नहीं किया तो इंस्टाग्राम हैंडल है मेरा learning with siya, तो वहाँ पर जाकर आप मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। तो चलिए ड्रेस बनाना स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, ये सुपर नेट का फैब्रिक लिया है हमने दोनों। ये गर्मी की पोशाक है, थोड़ा सा सुपर नेट के फैब्रिक थोड़े कूल रहते हैं, अच्छे रहते हैं और वॉशेबल फैब्रिक होते हैं, एकदम लाइट वेट होते हैं, इसलिए इनकी पोशाक बनाना मुझे बहुत पसंद है। मैं इसलिए ज़्यादातर यूज़ करती हूँ गर्मियों में। तो ये सबसे पहले हमने येलो कलर का एक घेर कट किया है, इसको हमने तीन इंची चौड़ा लिया है और ट्वेंटी सिक्स इंची लंबा लिया है। ये तीन इंची चौड़ा है, ट्वेंटी सिक्स इंची ये लंबा है। साथ में अस्तर भी हमने इसका कट किया है। करना क्या है, इसे अस्तर से सिर्फ पलटना है, उल्टा रखेंगे इसको फैब्रिक को, लहरिया वाले को हम अस्तर के ऊपर, और सिलाई लगा लेंगे एक साइड। सिलाई लगाने के बाद इसे पलट देंगे। बल्कि हम इन दोनों साइड भी सिलाई लगा लेते हैं क्योंकि हम इसमें कुछ टिश्यू टेप वगैरह नहीं लगा रहे। तो यहाँ से सिलाई लगाना शुरू करेंगे, यहाँ से सीधे लगाते हुए यहाँ तक लाएँगे। तो ये पहले सिलाई लगा लेते हैं। सिलाई लगाने के बाद इसको हम पलट देंगे। इसमें हम लेस वगैरह का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, कम से कम लेस वगैरह यूज़ करेंगे और सिंपल पोशाक बनाएँगे। पलटने के बाद यहाँ हम सिलाई लगा करके इसमें प्लेट्स डालना शुरू करेंगे। तो हमने पलट लिया, अब इसमें हम प्लेट्स डालेंगे। दो नंबर के ठाकुर जी की पोशाक है, साढ़े तीन इंच से चार इंच के अंदर में हम ये सारी प्लेट्स डालेंगे। वही डेढ़ इंची फैब्रिक को उठाना है, वन फोर्थ इंची इसको दिखाना है। इस तरीके से प्लेट्स डाल लेते हैं।
ये देखिए, ये हमारा बहुत प्यारा सा घेर बन गया। ये देखिए, कमर नाप लेते हैं कितनी आ रही है। हमारी लगभग चार इंच के अंदर कमर आई है ये। अब इसमें हम नेफा लगा लेंगे। नेफा लगाने से पहले हम इन दोनों सिरों को नाप लेते हैं। आगे पीछे या छोटे बड़े नहीं होने चाहिए, बिल्कुल बराबर आने चाहिए। ये नेफा हम और भी लगाएँगे। नेफा हमने कट कर लिया है और ये भी कट किया है। और इसको इस तरीके से डबल करके उल्टी साइड से हम टक करेंगे, सीधी साइड डोरी डाल करके इसे फिनिश करेंगे। एक साइड सिलाई लगा ली। अब इसको अंदर मोड़ करके डोरी लगाएँगे। डोरी लगा करके इसको एडजस्ट करते हुए सिलाई लगाएँगे। हमें एक डिज़ाइन डालना था, वो हम डालना भूल ही गए। तो चलिए कोई बात नहीं, पैनिक होने की ज़रूरत नहीं। अब इसको हम थोड़ा सा जो डिज़ाइन डालना है उसके लिए हमें थोड़ा सा यहाँ से खोलना पड़ेगा, तभी हम वो डिज़ाइन डाल पाएँगे। और अदरवाइज़ ये नेफा लगाने से पहले हमें डिज़ाइन डालना था, उसके बाद हमें नेफा लगाना था। चलिए कोई बात नहीं। डिज़ाइन डालने के लिए देखिए हमने ये लगभग दो इंची चौड़ा और ये हमने दो पट्टियाँ कट की हैं। लंबाई इसकी नाप देते हैं नौ इंची लंबी। ये दो पट्टियाँ हमने कट की हैं और इसको क्या करेंगे, ये हमारा जहाँ से हमारा ये जोड़ा हुआ है, नीचे से मोड़ा हुआ है हमने, तो ये हमारा नीचे की साइड रहेगा। इसको हम थोड़ा सा तिरछा कट कर देंगे ऊपर की साइड से, ओपन साइड से। हल्का सा हमने तिरछा कट कर दिया। ऐसे ही दूसरे वाले पीस को भी हम इसी तरीके से ऊपर की साइड से तिरछा कट कर देते हैं। कट करने के बाद हम दोनों साइड से ये सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद इसे हम पलट देंगे। अब ये दोनों पीस को हम पलट देते हैं। किसी सुई वुई की सहायता से या पेचकस की या सिलाई की सहायता से इसको हम इस तरीके से पलट देंगे। दोनों पीस को हमने पलट लिया। अब क्या करना है, इसके ऊपर हमने ये देखिए जयपुरी गोटा लिया है किनारी, इसको हम चार तीन साइड, ये एक दो तीन, तीनों साइड इसको टक कर लेंगे दोनों पीस के अंदर।
अब ये देखिए दोनों पीस को हम ओवरलैप करेंगे इस तरीके से रख के और इन दोनों को मिला करके सिल देंगे। अब देखिए ये सेंटर में एक निशान लगा करके ये हमने जो खोला है ना, क्योंकि पूरा नेफा खोलने के लिए फिर हमें ज़्यादा दिक्कत होगी, तो इसलिए हमने केवल इतना ओवरलैप जो किया हुआ है ना उसको बस ऐसे दबाया और यहाँ से सिलाई लगा देंगे। अब इसके लिए हम चोली बना लेते हैं। चोली के लिए हमने तीन इंची चौड़ा और ये दस इंची लंबा फैब्रिक लिया है। इसको हम उल्टा करेंगे। उल्टा करने के बाद यहाँ पर ये सिलाई लगा लेते हैं। सिलाई लगाने के बाद इसे हम पलट देंगे। ये हमने पट्टी को पलट दिया और साथ में ऊपर से वही जो गोटा किनारी हमने जो उसमें घेर के उसमें लगाई थी पट्टियों में, उसी को हमने इसमें लगा लिया है। इसके दो पीस करेंगे अब। दो पीस करने के बाद में इसको या तो ऐसे ओवरलैप करके रख लेते हैं या फिर दोनों तरफ से ऐसे इसको बराबर रख के और यहाँ पर तिरछी सिलाई लगा देंगे ताकि कमर की शेप आ सके। तरीके से हमने सिलाई लगा ली है ताकि ये कमर की शेप आ सके। अब इसको हम क्या करेंगे, ये जो हमने घेर बनाया है जहाँ पर ये दोनों पट्टी आ रही है बिल्कुल उससे मैच करते हुए मिलाते हुए इस तरीके से यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे और दोनों सिरों को इनको भी अंदर की साइड मोड़ देंगे। ये देखिए ये बहुत प्यारी सी ड्रेस बन गई है, लेकिन एक और ट्विस्ट है इसमें। ये देखिए हमने ये तीन इंची चौड़ा चार इंची लंबा एक फैब्रिक लिया है। इसको हम इस तरीके से मोड़ेंगे। मोड़ने के बाद यहाँ से तीनों साइड से सिलाई लगा लेंगे और सिलाई लगाने के बाद यहाँ बीच में एक होल करके इससे इस होल से इसको पलट देंगे। अब इसका हम वो बनाएंगे। तो ये देखिए इस तरीके से इसको हमने मोड़ा और बीच में ये सुई का टांका लगा देंगे। टांका लगा दिया हमने। ऊपर हम मोती लगा सकते हैं कोई या गोटा लगा सकते हैं, उसे इसको रैप कर देंगे ताकि ये थोड़ा अच्छा लगे। और इसके बाद में हम इसको इसके ऊपर सुई धागे की मदद से ही लगा देंगे। तो देखिए कितनी खूबसूरत सी हमारी एक ड्रेस बन गई। ये देखिए कितनी प्यारी सी ड्रेस हमारी बन करके तैयार हो गई। ठाकुर जी को इस तरीके से पहनाएंगे ये हम, ऐसे गले में डाला और पहनाया और पीछे ये डोरी हम बांध देंगे।
दो नंबर के ठाकुर जी नहीं है, वरना मैं आपको पहना करके दिखाती। एकदम परफेक्ट फिट हमारी पोशाक आएगी ये। और दो नंबर को भी पहना सकते हो, आप तीन नंबर को भी पहना सकते हो। ये एडजस्टेबल पोशाक होती है। ये जितने नंबर की हम जिस साइज़ की बनाते हैं, उससे एक नंबर कम भी आ जाती है, एक नंबर ज़्यादा भी आ जाती है। देखिए दोस्तों, कैसी लगी वीडियो, कैसी लगी, पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। अगले वीडियो में बहुत जल्दी ही मिलेंगे आपसे, तब तक के लिए राधे राधे।